हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी gents sweater Ka measurement, फुल मेजरमेंट बताऊंगी, क्योंकि कुछ सिस्टर की रिक्वेस्ट है कि हमें पूरा बता दीजिए। कुछ beginners होते हैं जो स्वेटर बनाना नहीं जानते, पर उनको शौक़ बहुत होता है बनाने का, इसलिए मैं ये बत-, बता रही हूँ। देखिए, इसमें मैंने नीचे से बॉर्डर बनाया, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा। उसके बाद मैंने इसमें 95 फंदे बॉर्डर में डाले हैं और 95 फंदों का बॉर्डर बनाने के बाद मैंने ऊपर इसमें 10 फंदे और बढ़ाए हैं, तो मेरे ये 105 फंदे हो गए। 105 फंदे हमें 17 इंच तक ऐसे ही सीधा जो भी आप डिज़ाइन डालना चाहते हैं वो डिज़ाइन डाल के 17 इंच तक आप ऐसे ही बना लो। ये मेरी यहाँ से लेकर यहाँ तक 17 इंच की लेंथ है। 17 इंच बुनने के बाद फिर मैंने यहाँ से मुड्डों की कटाई की है। मुड्डों की कटाई करने के लिए जो अच्छी लुक आती है स्वेटर की, जे, जे जिससे कि कंधे ना गिरे, वो हमें 5 4 3 2 1 से ही करनी चाहिए। उसके बाद मुड्डे की कटाई करते हुए मैंने इसे यहाँ से यहाँ तक 8 इंच और बुना है। तो मेरी देखिए 8 इंच बुनने के बाद मैंने ऊपर इसमें यहाँ पे मैंने ऊपर इसमें 23 फंदे रखे हैं। कभी आपको कम ज़्यादा भी हो जाते हैं, 22 भी रख सकते हैं, 24 भी रख सकते हैं। वैसे मैंने इसमें 23 फंदे रखे हैं। और इसी तरीके से इधर वाला जो बना है इसमें भी इसी तरीके से मैंने कटाई की है। और इसके नेक को बनाने के लिए इसमें क्या करना होता है, जैसे हमारे यहाँ से इधर मुड्डे की कटाई, इधर की, जब ये मुड्डे की कटाई जो है हमारी ख़त्म हो जाती है तब हमें इसका नेक की कटिंग करनी चाहिए। तो हमें यहाँ से हाफ हाफ फंदे लेने के बाद यहाँ से एक फंदा जो है हमें बीच में सेंटर वाला फंदा बांध देना होता है, या फिर आप कोई ऊन का धागा लगाकर भी बांध सकते हैं। और उसके बाद हमें यहाँ से फिर वही हमें हर तीसरी सिलाई पर एक एक फंदे की कटाई करते हुए जाना है। और ऊपर से जो भी फंदे हमारे 22 या 23 आपकी लंबाई के अकॉर्डिंग बचते हैं तो वो हम फिर यहाँ अपने इसके लिए रख लेते हैं शोल्डर के लिए। तो इसी तरीके से इसका गला जो है बहुत ही सुंदर आता है। देखिए वी नेक कितना सुंदर आया हुआ है। अगर हम इस तरीके से कटाई करेंगे तो हमारा वी नेक जो है बहुत ही अच्छा आएगा। और पीछे के जो पार्ट्स हैं, पीछे के पार्ट्स में भी मैंने 95 ही फंदे डाले हैं और ऊपर मैंने फिर उसमें 10 बढ़ाए हैं, तो मेरे पीछे भी 105 ही फंदे हैं। और बिल्कुल पीछे का जो पार्ट है वो मेरा बिल्कुल सीधा उल्टा है और बॉर्डर मैंने एक सीधा और एक उल्टे का बनाया है। और बाकी मैं बताती हूँ आपको गले में और इसमें हमें कितने फंदे उठाने चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, जो ये हमारा मुड्डा होता है, इसमें हमें जो जेंट्स का स्टैंडर्ड मेजरमेंट होता है उसमें हमें कितने फंदे उठाने चाहिए जिससे कि हमारा ये बिल्कुल सही आए। क्योंकि कई बार क्या होता है हमारे फंदे बहुत कम रह जाते हैं, यहाँ से सुकड़ा सुकड़ा सा हो जाता है, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और उसकी लुक नहीं आती है। अगर अगर हम इस तरीके से फंदे जो है उठाएंगे, कई बार हमारी कटाई तो बिल्कुल सही हो जाती है लेकिन फंदे सही से नहीं उठ पाते, तो उसमें भी हमारी ये लुक अच्छी नहीं रहती स्वेटर की। देखिए इसमें मैंने साठ फंदे आगे वाले पार्ट में और साठ पीछे में, यानी कि पूरे मेरा इसमें राउंड में मैंने 120 फंदे उठाए हैं। 120 फंदे उठाने के बाद जितनी आप लाइन कंप्लीट करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। और उसके बाद ये यहाँ से मतलब घटाई कर रखी है, ये जो है सुई वाले धागे से इसकी घटाई कर रखी है। ये मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगी क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है। ये भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगी कि कैसे करते हैं हम सुई से इसका। और देखिए इसी तरह से नेक में कैसे फंदे उठाने चाहिए। देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक जब हम फंदे उठाना शुरू करते हैं तो एक फंदा तो हमारे पास होता ही है इधर ये वाला, तो यहाँ से लेके यहाँ तक हमारे इधर हमारे 55 फंदे होने चाहिए एक साइड में, 55 इधर और 55 इधर, तो ये हो गए हमारे 110 फंदे। और पीछे के पार्ट में हमारे 45 फंदे हैं। वी नेक की जो कटाई है ना वो इसी तरीके से ज़्यादा अच्छी होती है जो हम इसका ये जो गला बनाते हैं, क्योंकि हमारा क्या होता है एक ही बार में दो फंदे लेस होते हैं, तो हमारे आगे जो फंदे हैं वो कम नहीं होने चाहिए क्योंकि हमें दो दो फंदे लेस करते हुए जाना होता है और यहाँ से हमारी तभी ये जो लाइन है ये बहुत सुंदर बनती है। तो इसीलिए हमें यहाँ फंदे पचपन पचपन फंदे उठाने होंगे और पीछे जो हैं पैंतालीस फंदे हैं। तो इस तरीके से जो हमारा वी नेक है वो बहुत ही सुंदर बन के आता है। अगर आप इस तरीके से वी नेक को बनाएंगे तो स्वेटर की जो लुक है बिल्कुल बाजार के जैसी लगेगी, बहुत ही सुंदर। ये देखो इस तरीके से कितना सुंदर गला बना हुआ है, पीछे 45, इधर 55, इधर भी 55 और बीच में ये एक फंदा होता है। इसका हर हर बार हम इधर से और इधर से एक एक फंदा लेस करते हुए जाते हैं, अपनी फली बनाते हैं। देखिए कैसा लगा। और इसका जो बैक साइड है, बैक साइड में हमें जब हमारी चार पांच, ये देखिए इस साइड से, ये देखो जब हमारी इधर चार पांच सिलाई बच जाएं, ये देखो उल्टी सीधी करके दस सिलाई जब हमारी बच जाए इधर, तभी हमें ये नेक की कटिंग कर देनी चाहिए। नेक की कटिंग करने के लिए हमें यहाँ से बीस फंदे एक साथ लेस करने होते हैं। ये वाली कटिंग के लिए बीस फंदे एक साथ लेस करने होते हैं सेंटर में से, और फिर वही तीन दो एक की कटिंग करते हुए अपना आगे के पल्ले से इसको सेट कर लेते हैं कितने फंदे हमने आगे रखे हैं। इसी तरीके से इधर जैसे ही बीस फंदे लेस हुए, अगली सिलाई में तीन दो एक की कटिंग करते हुए पीछे का नेक जो है घटाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ये फिर गर्दन में अड़ता है। देखिए इस तरीके से आप स्वेटर बनाएंगे तो बहुत अच्छा बन, बनेगा। कैसा लगा आपको ये स्वेटर और कैसा लगा बताने का तरीका कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और आज की मेरी यही थी वीडियो, और फिर मिलते हैं किसी नई और अच्छी वीडियो के साथ।